अगर आपका PhonePe wallet जो है किस तरीके से क्लोज हो गया है, आपका जो PhonePe PhonePe का जो वॉलेट है वो बंद हो गया है, तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना PhonePe का जो वॉलेट है इसे आपका जो क्लोज है उसे आप कैसे री ओपन कर सकते हैं, कैसे आप इसको जो है कि चालू कर सकते हैं। जो मैं आपको इस वीडियो में बता बताने वाला हूँ, शायद आपको ये कोई नहीं बताएगा कि कैसे आप अपने PhonePe wallet के जो है री ओपन कर सकते हैं अगर क्लोज हो गया है तो। अगर आप अपना PhonePe wallet को जो है कि री ओपन करना चाहते हैं, अगर आप जो है अपना PhonePe का जो वॉलेट है उसे चालू करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक। ये है आपको PhonePe का होम इंटरफेस। आपको क्या करना है, ये वाला जो क्वेश्चन वाला मार्क है आपको इस पर इस पर क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक आइकन आपको मिलता है कि जहाँ से आप अपना PhonePe का जो लैंग्वेजेस है वो अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, जिस लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो। तो यहाँ से आप जो है कि लैंग्वेज जो है कि आप चाहें तो PhonePe का जो है कि वो आप चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। उसके बाद आप क्या करेंगे, फिर इस तरीके से कई सारा आपको जो है कि आइकन यहाँ पर व्यू हो रहा होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सेकंड वाला जो है प्रोफाइल एंड पेमेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको कई सारा ऑप्शन मिल रहा है। My PhonePe profile हो गया, पेमेंट मेथड हो गया, पेमेंट मैनेजमेंट हो गया, सेटिंग एंड परफॉर्मेंस हो गया, सिक्योरिटी हो गया। तो आपको क्या करना है, अपना PhonePe का जो वॉलेट है उसे इनएक्टिव करना है, यानी कि उसे आपको चालू करना है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आपको सेकेंड वाला ऑप्शन में आ जाना है पेमेंट मेथड, आप इस पर क्लिक करेंगे और इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो फिर से आपके सामने कई सारा यहाँ पर जो है कि आइकन जो है कि व्यू हो जाता है। यूपीआई हो गया, RuPay credit card on UPI हो गया, यूपीआई लाइट हो गया, debit and credit card, bank account, wallet, PhonePe gift card, UPI credit line, यानी कि जिन आप यहाँ से आपको जिसमें भी आपको कुछ जो है कि क्वेश्चन है तो आप उस पर क्लिक करेंगे। तो हमें क्या करना है, PhonePe का जो वॉलेट है वो इनएक्टिव है, क्लोज है, उसे जो है कि हमको क्या करना है कि एक्टिवेट करना है। तो हम वॉलेट के ऊपर तो यहाँ पर टैप करेंगे, क्लिक करेंगे और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो फिर से आपके पास कई सारा ऑप्शन यहाँ पे आता है। यूजिंग PhonePe वॉलेट हो गया, PhonePe वॉलेट टॉपअप हो गया, केवाईसी हो गया, रिवर्सल रिफंड हो गया, वॉलेट ट्रांजैक्शन लिमिट हो गया, रीएक्टिवेटिंग क्लोज PhonePe वॉलेट हो गया। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ से रीएक्टिवेटिंग क्लोज PhonePe वॉलेट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो फिर से आपके पास यहाँ से कई सारा जो है कि आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि आपको क्या करना है, आपका जो PhonePe है वो इनएक्टिव है या फिर आप अपना PhonePe वॉलेट को जो है क्लोज करना चाहते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर why is my PhonePe wallet inactive पे क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको बताया जाएगा कि आपका जो PhonePe वॉलेट है इनएक्टिव क्यों होता है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आर आर बी आई यहाँ पर रेगुलेशन के हिसाब से आपका जो PhonePe wallet है अगर 12 महीने से इनएक्टिव है, यानी कि कोई भी एक्टिव नहीं होता, एक्टिव आपका ट्रांजेक्शन नहीं होता आपका PhonePe में, तो आपका जो PhonePe है वो आपका यहाँ पर आ, क्या होता है कि आपका जो PhonePe है डीएक्टिवेट कर दिया जाता है जी, डीएक्टिवेट कर दिया जाता है। और जो आपका वॉलेट में बैलेंस है उस बैलेंस को आप PhonePe का जो मर्चेंट है उस पर आप जो है कि पेमेंट करके अपना वॉलेट बैलेंस को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आएंगे how do I, यहाँ पर ReActivated my PhonePe wallet पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको बताया जाएगा कि आपका जो फ़ोन है वो क्लोज़ होने का जो है कि इनएक्टिव होने का रीज़न आपको यहाँ पर बताया जाएगा। देखिए अगर आपका जो PhonePe wallet है दो ही कारण से वहाँ पर जो है कि क्लोज़ होता है। पहला तो जैसे मैंने आपको बताया कि 12 महीने में अगर कोई भी ट्रांजैक्शन यानी कि एक साल में कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं होता है तो आपका जो PhonePe है उसे इनएक्टिव कर दिया जाता है, जिसे आप ओटीपी के मदद से आप अपने PhonePe को मिनटों में, दो मिनटों, दो मिनट में आप जो कि एक्टिवेट कर सकते हैं। और दूसरा क्लोज जो है वो अगर आप खुद से करते हैं, यानी कि आपने एक बार अपने PhonePe wallet को क्लोज़ कर दिया है तो यहाँ पर उसे जो है कि आप दोबारा ओपन नहीं कर पाएंगे। हाँ, अगर आपका PhonePe जो है कि इनएक्टिव है, आपका जो है कि क्लोज़ है, तो वो आप एक्टिवेट कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने खुद से किया है, आपने खुद से जो है कि क्लोज़ कर दिया है एक बार अपने Phonepe wallet को, तो वो आप दोबारा जो है कि कभी भी अपने PhonePe को आप रीओपन एक्टिवेट नहीं कर सकते हैं। कई सारा वीडियोस में आपको बताया जाता है कि इस तरीके से कि ये प्रोसेस है, इस तरीके से आपका जो मोबाइल नंबर पर ओटीपी आता है, तो ये वाला जो ऑप्शन है, ये वाला जो मेथड तभी काम करेगा जब आपका इनएक्टिव है, यानी कि आपने क्लोज नहीं किया, आपका PhonePe जो है कि ऑटोमेटिक 12 महीने से कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ था, इनएक्टिव हो गया है, तो वो आप इजीली जो है कि अपने ओटीपी की मदद से आप वेरिफिकेशन कोड आएगा तो आपका जो है कि ReActivate हो जाएगा। लेकिन आपने खुद एक बार क्लोज़ कर दिया है, उसका जो बैलेंस था वो आपके बैंक अकाउंट में आ गया है, तो उसके बाद जो है कि अपने जो कि आपसे खुद से किया हुआ क्लोज वॉलेट को आप जो है कि दोबारा कभी भी रीओपन नहीं कर सकते हैं। और आपको ये कोई नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूँ कि अगर आपने क्लोज़ किया है तो उसे आप कभी भी किसी भी टाइम आप जो है कि कभी भी उसे आप री ओपन हो गया, ReActivate हो गया, चालू अपने वॉलेट को नहीं कर पाएंगे। हाँ, लेकिन इससे कोई भी दिक्कत नहीं है, सिर्फ आप इसमें ऐड मनी नहीं कर पाते हैं। अगर कोई कैशबैक ऑफर होता है तो आपको कैशबैक भी रिसिप्ट होता है और उस कैशबैक को आप जो है कि आ, बिल पेमेंट हो गया या फिर मर्चेंट ट्रांजैक्शन हो गया, मर्चेंट पेमेंट हो गया, वो उस बैलेंस को आप यूज़ भी कर पाते हैं, अपने वॉलेट बैलेंस को आप पेमेंट भी कर पाते हैं।